ओम शांति। 12/3/2023 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य रिवाइज हैं 18/1/94। बाबा ने आज ब्राह्मण जन्म का आदि वरदान दिया है और वो आदि वरदान है स्नेह की शक्ति। तो बाबा ने कहा बाप दादा से स्नेही है, उसकी 10 प्रकार बाबा ने बताए हैं। और साथ साथ बाबा ने कहा स्नेही है, खाली स्नेह नहीं, लेकिन वो शक्ति होनी चाहिए आत्मा में। तो बहुत ही सुंदर शब्दों में बाबा ने स्पष्ट किया है। सुनते हैं, ब्राह्मण जन्म का आदि वरदान स्नेह की शक्ति। आज चारों ओर के सर्व बच्चों की स्नेह भरी स्मृतियाँ समर्थ बाप दादा के पास स्नेह के सागर समान पहुँच गई। हर एक बच्चे के दिल में दिलाराम समाया हुआ है और दिलाराम के दिल में सर्व स्नेही बच्चे समाये हुए हैं। स्नेह बहुत बड़ी शक्ति है। स्नेह की शक्ति क्या-क्या फ़ायदे करती है? सबसे पहले फ़ायदा बाबा ने बताया, स्नेह की शक्ति मेहनत को सहज कर देती है। जो मोहब्बत है वह मेहनत नहीं होती। हाँ, जो मोहब्बत में होती है वो मेहनत नहीं करते। जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ मेहनत नहीं होती। मेहनत मनोरंजन बन जाती है, खेल लगता है। स्नेह की शक्ति देह और देह की दुनिया सेकंड में भुला देती है। स्नेह में जो भुलाना चाहे वो भुला सकते हैं, जो याद करना चाहे उसमें समा जाते हैं। स्नेह की शक्ति सहज समर्पण करा देती है। स्नेह की शक्ति बाप समान बना देती है। स्नेह सदा हर समय परमात्मा साथ का अनुभव कराता है। स्नेह सदा अपने ऊपर बाप की दुआओं का हाथ छत्र छाया समान अनुभव कराता है। स्नेह असंभव को संभव इतना सहज करा देता है जैसे कार्य हुआ ही पड़ा है। स्नेह निष्फल यानी हर समय निश्चिंत अनुभव कराता है।
स्नेह हर कर्म में निश्चित विजयी स्थिति का अनुभव कराता है। ऐसी स्नेह की शक्ति अनुभव करते होना, हर एक अपने आप से पूछे, परमात्मा से मेरा इतना स्नेही है जो स्नेह में इतने सब फायदे मुझे हो रहे हैं। अगर ये सब कुछ मुझसे हो रहे हैं तो अंडरस्टूड बाबा से आपका बेहद का स्नेही है। अगर कोई भी बात में मुश्किल लगती है, करने में कर नहीं पाते, बोलने में सहज है लेकिन करने में कर नहीं पाते, तो इसका मतलब स्नेह कम है। श्री मत पर नहीं चलते तो स्नेह कम है। आज्ञाकारी नहीं बनते तो स्नेह कम है। वफादार नहीं बनते तो स्नेह कम है। फरमान बरदार नहीं बनते तो स्नेह कम है। सच्चाई सफाई से बाप से व परिवार से नहीं चलते तो माना स्नेह कम है। कहीं भी हमें प्राप्तियों में परसेंटेज लग रही है तो इसका मतलब यही है कि परमात्मा स्नेह कम है। तो इसलिए बाबा ने कहा स्नेह हर कर्म में निश्चित विजयी स्थिति का अनुभव कराता है। ऐसे स्नेह की शक्ति अनुभव करते होना। बाप दादा जानते हैं अनेक जन्म अनेक प्रकार की मेहनत कर थकी हुई आत्माएं हैं, भिन्न भिन्न बंधनों में बंधी हुई आत्माएं होने के कारण मेहनत करती रहती हैं। इसलिए बाप दादा मेहनत से मुक्त होने के लिए सहज विधि स्नेह की शक्ति सभी बच्चों को वरदान में देते हैं। अपने ब्राह्मण जीवन के आदि समय को याद करो तो जन्मते ही सभी को स्नेह की शक्ति ने ही नया जीवन दिया। स्नेह की अनुभूति के लिए मेहनत की, मेहनत करनी पड़ी, सहज अनुभव किया ना, तो यह आदि जन्म की अनुभूति ही वरदान है। प्यार प्यार में ही खो गए ना। सदा ही स्नेह के वरदान को स्मृति में रखो। मेहनत के समय इस वरदान द्वारा मेहनत को परिवर्तन कर सकते हो। बाप दादा को बच्चों का मेहनत अनुभव करना अच्छा नहीं लगता तो स्नेह के शक्ति की विस्मृति मेहनत अनुभव कराती है। अगर स्नेह नहीं है, भूल गए हैं, तो हमें वहाँ मेहनत अनुभव होती है।
कितनी भी बड़ी कैसी भी परिस्थिति हो, प्यार से स्नेह से परिस्थिति रूपी पहाड़ भी परिवर्तन हो, पानी समान हल्का बन सकता है। पत्थर को पानी बना सकते हो। कैसा भी माया का विकराल रूप व रॉयल रूप सामना करे तो सेकंड में स्नेह के सागर में समा जाओ तो सामना करने की माया की शक्ति समाप्त हो जाएगी। आपके समाने की शक्ति छुमंत्र नहीं, लेकिन शिव मंत्र बन जाएगी। सबके पास शिव मंत्र की शक्ति है ना, कि खो जाती है। शिव स्नेह में समा जाओ, फिर डुबकी मारकर नहीं निकल आओ। थोड़ा समय स्मृति में रहते हो, मीठा बाबा प्यारा बाबा, डुबकी लगाकर फिर निकल आते हो तो माया की नज़र पड़ जाती है। समा जाओ बाबा के प्यार में समा जाओ तो माया की नज़र से दूर हो जाएंगे। और कुछ भी नहीं आए तो स्नेह की शक्ति जन्म का वरदान याद है, नहीं है तो वह याद करो। उस वरदान में खो जाओ। खो जाना नहीं आता है। स्नेह तो सहज है ना, सबको अनुभव है ना। स्नेह कोई है जिनको ब्राह्मण जीवन में रूहानी स्नेह का अनुभव नहीं हो? कैसे आए? स्नेह से ही तो आई है, प्यार से ही तो आई है। ऐसा कोई ब्राह्मण है जिसको बाबा के बच्चों से, बाबा से प्यार ना मिला हो और ऐसा ही ब्राह्मण बन गया हो? नहीं, प्यार मिला पहले, स्नेह मिला पहले, फिर बाद में ज्ञान मिला ना। तो बाबा पूछ रहे हैं कोई ऐसा? स्नेह ही सहज योग है, स्नेह में समाना ही संपूर्ण ज्ञान है। स्नेह सहज योग है और उस स्नेह में समा जाना, बाबा के स्नेह में समा जाना, यही संपूर्ण ज्ञान है। तो आज के दिन का महत्व भी स्नेह ही है। 18 जनवरी बाबा का पुण्यतिथि का दिन होता है। सारा दिन मौन होता है। सभी ब्राह्मण बच्चे बाबा के स्नेह में समाये हुए होते हैं। अमृत वेले से विशेष किस लहरा, लहर में लहरा रहे हो? बाप दादा के स्नेह में ही तो लहरा रहे हो। सर्व आत्माओं के अंदर एक बाप के सिवाय और कुछ याद रहा? स्नेह याद रही ना, सहज याद रही ना कि मेहनत करनी पड़ी तो सहज कैसे बनी? स्नेह के कारण। तो क्या सिर्फ आज का दिन स्नेही का है? संगम युग है ही परमात्म स्नेही का युग। तो युग के महत्व को जान, स्नेह की अनुभूतियों को अनुभव करो और स्नेह का सागर स्नेह के हीरे मोतियों का थालियां भरकर दे रहा है। स्नेह का सागर बाबा थालियां भर कर के दे रहे हैं, तो अपने को सदा भरपूर करो। थोड़े से अनुभव में खुश नहीं हो जाओ, संपन्न बनो। भविष्य में तो स्थूल हीरे मोतियों से सजेंगे। ये परमात्मा प्यार के हीरे मोती अनमोल हैं, तो इससे सदा ही सजे सजाए रहो। चारों ओर के बच्चों की याद, स्नेह के गीत बाप दादा सदा भी सुनते रहते, लेकिन आज विशेष स्नेह स्वरूप बच्चों को स्नेह के रिटर्न में सदा स्नेही भाव, सदा स्नेह के वरदान द्वारा सहज उड़ती कला का विशेष फिर से वरदान दे रही हैं। सदा जैसे छोटे बच्चे होते हैं, कोई भी मुश्किल बात आएगी व कोई भी परिस्थिति आएगी तो माता पिता की गोदी में समा जाएंगे। ऐसे सेकंड में स्नेह की गोदी में समा जाओ तो मेहनत से बच जाएंगे। सेकंड में उड़ती कला द्वारा बाप दादा के पास पहुंच जाओ तो कैसे भी स्वरूप में आई हुई माया दूर से भी आपको छू नहीं सकेगी, क्योंकि परमात्मा छत्र छाया के अंदर तो क्या, लेकिन दूर से भी माया की छाया आ नहीं सकती। तो बच्चा बनना अर्थात माया से बचना, बच्चा बनना अर्थात माया से बचना। बच्चा बनना तो अच्छा है ना, बच्चा बनने का अर्थ ही है स्नेह में समा जाना। अच्छा, दादियों से मुलाकात, आज के दिन क्या-क्या याद आया? विशेष विल पावर के हाथ याद आए। विल पावर सब कार्य सहज करा देती है। ब्रह्मा बाप ज़्यादा याद आया या बाप दादा दोनों याद रहे? फिर भी ब्रह्मा बाप की याद के चरित्र सभी को विशेष याद आते रहे। ब्रह्मा बाप ब्रह्मा बना ही तब जब बाप दादा कंबाइंड हुए। परमात्म प्रवेशता के साथ ही ब्रह्मा का कर्तव्य शुरू हुआ।
इस अव्यक्त स्वरूप के, अव्यक्त रूप के चरित्र भी न्यारे और प्यारे हैं। 25 वर्ष की सेवा की हिस्ट्री आदि से याद करो। कितनी भी तीव्र गति की हिस्ट्री है, अव्यक्त होना अर्थात तीव्र गति से सर्व कार्य होना, समय का परिवर्तन भी फास्ट और सेवा की वृद्धि की गति भी फास्ट। फास्ट हुई ना, इसलिए अव्यक्त होने से समय को भी तीव्र गति मिली है तो सेवा को भी तीव्र गति मिली है। अव्यक्त पार्ट में आने वाली आत्माओं को भी पुरुषार्थ में तीव्र गति का भाग्य सहज मिला हुआ है। अव्यक्त पार्ट में आई हुई आत्माओं को last so fast, fast so first का वरदान प्राप्त है। सभा से वरदान को कार्य में लगाओ, सिर्फ स्मृति तक नहीं, समय प्रमाण वरदान को स्वरूप में लाओ। वरदान को स्वरूप में लाने से ही स्वतः फास्ट गति का अनुभव करेंगे। अव्यक्त पालना सहज ही शक्तिशाली बनाने वाली है, इसलिए जितना आगे बढ़ना चाहो बढ़ सकते हो। बाप दादा और निमित्त आत्माओं की आप सबके ऊपर विशेष सदा आगे उड़ने की दुआएं हैं। ऐसे है ना, दादियों की भी दुआएं हैं, सिर्फ फायदा ले लो। मिलता बहुत है, यूज कम करते हैं। सिर्फ बुद्धि में किनारे रखते नहीं रहो, खाओ खर्च करो, खाओ माना धारणा करो, खर्च करना माना अन्य आत्माओं को भी देते जाओ। तो बाबा कहते खाओ खर्च करो, आत्म आता ही है, यूज आता है ना, यूज करना, खर्च करना आता है कि संभाल रख करके रखते हो। बहुत अच्छा बहुत अच्छा, ये संभाल कर रखना है। अच्छाई को स्वयं प्रति दूसरों के प्रति कार्य में लगाओ। यहाँ खर्चना अर्थात बढ़ाना। जैसे आजकल का फैशन है ना, जो अमूल्य चीज़ होती है उसे कार्य में रख, उसे कहाँ रखते हैं, कहाँ रखते हैं मूल्य चीज़ को? लॉकर में, यूज नहीं करते, लॉकर में रख देते हैं और खुश होते रहते हैं। तो कई बार ऐसे करते हैं, पॉइंट बड़ी अच्छी है, विधि बड़ी अच्छी है, सिर्फ बुद्धि के लॉकर में देखकर खुश हो जाते हैं। तो आप सभी लॉकर में रखते हो या यूज करते हो?
अच्छा, पांडव सेना का क्या हाल है? अच्छा है? सिर्फ अच्छा अच्छा कहने वाले तो नहीं होना। ऐसी सेना तैयार हो जो सेकंड में जो ऑर्डर मिले वह कर ले। ऐसे तैयार हैं? शक्ति सेना तैयार है? शक्तियों की सेवा अपनी है, पांडवों की सेवा अपनी है। पांडवों के सहयोग के बिना भी शक्तियां नहीं चल सकती, शक्तियों के सहयोग के बिना भी पांडव नहीं चल सकते। दादी जी ने मैक्सिको की कॉन्फ्रेंस का समाचार बाप दादा को सुनाया। अच्छा है, साइंस वाले तो काम में लगे हुए हैं, प्रयोग करने में साइंस वाले होशियार होते हैं ना, तो एक भी अच्छी तरह से योगी प्रयोगी बन गया तो बड़े से बड़े माइक का काम करेगा। लॉस एंजल्स में भूकंप आया है। ये समय के तीव्र गति की निशानियां समय प्रति समय प्रकृति दिखा रही है। अच्छा, बाप दादा से पर्सनल मुलाकात, फल की इच्छा छोड़ रहमदिल बन, शुभ भावना का बीज डालते चलो। बाप दादा द्वारा सर्व बच्चों को इस संगम युग पर विशेष कौन सा खजाना मिला हुआ है? खजाने तो बहुत हैं, लेकिन विशेष खजाना खुशी का खजाना है। तो खुशी का खजाना कितना श्रेष्ठ मिला है, तो यह सदा साथ रहता है या कभी किनारे भी हो जाता है। जब अनगिनत मिलता है तो हर समय खजाने को कार्य में लगाना चाहिए ना। लोग किनारे इसलिए रखते हैं कि आई वेला में काम में आएगा, लेकिन आपके पास तो अथाह है। इस जन्म की तो बात छोड़ो, लेकिन अनेक जन्म ये खुशी का खजाना साथ रहेगा। अनगिनत है तो यूज करो ना। बाप दादा ने पहले भी सुनाया कि प्राण चले जाएं लेकिन खुशी ना जाए, इसलिए खुशी को कभी भी किनारे नहीं रखो और ही महादानी बनो, क्योंकि वर्तमान समय और कुछ भी मिल सकता है लेकिन सच्ची खुशी नहीं मिल सकती। अल्पकाल की खुशी प्राप्त करने के लिए लोग कितना दूर खर्चे करके जाते हैं, फिर भी सच्ची खुशी नहीं मिलती। तो ऐसे आवश्यकता के समय आप आत्माओं को महादानी बनना है। कैसे भी अशांत आत्मा, दुखी आत्मा हो, अगर उसको खुशी की अनुभूति करा दो तो कितनी दिल से दुआएं देगी। आप दाता के बच्चे हो तो फ्राक दिली से बांटो, बांटना तो आता है ना, तो क्यों नहीं बांटते हो? समय को देख रहे हो, दिल से रहम आना चाहिए। जो अशांति दुख में भटक रहे हैं वो आपका ही तो परिवार है ना। परिवार को सहयोग दिया जाता है। तो वर्तमान समय महादानी बनने के लिए विशेष रहम दिल के गुण को इमर्ज करो। आपके जड़ चित्र वरदान दे रहे हैं तो आप भी चैतन्य में रहम दिल बन बांटते जाओ ना, क्योंकि परवश आत्माएं हैं। कभी भी ये नहीं सोचो कि ये तो सुनने वाले ही नहीं हैं, ये तो चलने वाले ही नहीं हैं, लेकिन आप रहमदिल बनो, देते जाओ। गाया हुआ है कि भावना का फल मिलता है, तो चाहे आत्माओं में, चाहे ज्ञान के प्रति, योग के प्रति शुभ भावना नहीं भी हो, लेकिन आपकी शुभ भावना उसको फल दे दे। ऐसे सीजन का फल होता है, कोई सदा का फल होता है, तो सीजन का फल सीजन पर ही देगा ना। तो अपनी शुभ भावना का बीज डाल, अगर सीजन का फल होगा तो सीजन में मिलेगा ही। वैसे भी देखो, जो खेती का काम करते हैं तो जो सीजन पर चीज़ निकलने वाली होती है तो ये नहीं सोचते छः मास के बाद ये निकलेगा, इसलिए बीज डालो ही नहीं। तो आप भी बीज डालते चलो। समय पर सर्व आत्माओं को जगना तो है ही। आपकी रहम भावना, शुभ भावना फल अवश्य देगी। अगर कोई अपोजिशन भी करता है तो भी आपको अपने रहम की भावना छोड़नी नहीं है। और ही सोचो कि ये अपोजिशन या इंसल्ट या गालियाँ ये खाद का काम करेगी। अपोजिशन, इंसल्ट, गालियाँ खाद का काम करेंगी, तो खाद पड़ने से अच्छा फल निकलेगा। जितनी गालियाँ देंगे उतना आपके गुण भी तो गाएंगे ना। इसलिए हर आत्मा को दाता बन देते जाओ। अच्छा माने तो दे, नहीं ये तो लेवता हो गए। लेने की इच्छा नहीं रखो कि वो अच्छा बोले, अच्छा मान तो दे नहीं, इसको कहा जाता है दाता के बच्चे मास्टर दाता। ना मान की इच्छा ना धन की इच्छा, कोई भी प्रकार की इच्छा नहीं, इच्छा मात्रम अविद्या। तो सब खजाने हैं तो सही ना। डबल विदेशियों को देख बाप दादा डबल खुश होते हैं। क्यों? डबल पुरुषार्थ करते हैं। एक तो अपना रीति रस्म परिवर्तन करने का भी पुरुषार्थ करते हैं। बाप दादा देखते हैं उमंग उत्साह मेजॉरिटी में अच्छा है। अगर अभी उमंग उत्साह बीच बीच में नीचे ऊपर होता है तो आज विधि सुनाई समा जाओ, स्नेह की गोदी में छिप जाओ, फिर माया आएगी ही नहीं। ये तो सहज है ना। बीज रूप होने से मेहनत है, इसमें मेहनत है नहीं। स्नेह की गोदी में छिप जाओ, फिर माया आएगी नहीं। ये तो सहज है ना। बीज रूप होने में मेहनत है, इसमें मेहनत नहीं है। और कुछ भी नहीं आए, लेकिन स्नेह में समाना तो आता है कि मुश्किल है नहीं, ये तो करो। अभी मुश्किल शब्द नहीं बोलना। नीचे आते हो तो छोटी सी चीज़ बड़ी अच्छी लगती है, बड़ी लगती है। ऊपर चले जाओ तो बड़ी चीज़ भी छोटी लगेगी। फरिश्ते हो या साधारण मानव हो? कहा फरिश्ता। फरिश्ता कहाँ रहता है, ऊपर या नीचे? ऊपर। तो नीचे क्यों ठहरते हो? अच्छा लगता है क्या? कभी कभी दिल होती है नीचे आने की? नहीं, फिर क्यों आते हो? बाप का साथ छोड़ते हो तो नीचे आते हो। तो डबल विदेशी उनको डबल पुरुषार्थ का प्रत्यक्ष डबल चांस है, इसका फायदा लो। इस वर्ष में क्या करेंगे? Double service. महादानी वरदानी बनेंगे या खुद बाप के आगे कहेंगे शक्ति दे दो, औरों को भी शक्तियाँ दो। अच्छा है हिम्मत रखने में नंबर ले लिया, अभी फास्ट पुरुषार्थ कर आगे उड़ते चलो। अच्छा, सदा हम्म? शक्तिशाली चारों ओर के बच्चों की याद स्नेह के गीत सदा सुनते रहते हैं, लेकिन आज विशेष स्नेही स्वरूप बच्चों को स्नेह के रिटर्न में स्नेही भाव सदा स्नेही के वरदान द्वारा सहज उड़ती कला का विशेष फिर से वरदान दे रही है। तो चारों ओर के दिला राम के दिल में समाये हुए बच्चों को सदा मेहनत को मोहब्बत में परिवर्तन करने वाली शक्तिशाली आत्माओं को, सदा परमात्म स्नेह के संगम युग को महान अनुभव करने वाली श्रेष्ठ आत्माओं को, सदा स्नेह की शक्ति से बाप के साथ और दुआओं के हाथ को अनुभव कर औरों को भी कराने वाली विशेष आत्माओं को, सदा स्नेह के सागर में समाये हुए समान बच्चों को स्नेह के सागर बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। आज का वरदान है खुशी के खजाने से संपन्न बन, सदा खुश रहने और खुशी का दान देने वाले महादानी भव। संगम युग पर बाप दादा ने सबसे बड़ा खजाना खुशी का दिया है। रोज अमृत वेले खुशी के एक पॉइंट को सोचो और सारा दिन उसी खुशी में रहो। ऐसे खुशी में रहते दूसरों को भी खुशी का दान देते रहो। यही सबसे बड़े ते बड़ा महादान है, क्योंकि दुनिया में अनेक साधन होते हुए भी अंदर की सच्ची अविनाशी खुशी नहीं है। आपके पास खुशियों का भंडारा है तो दान देते रहो, यही सबसे बड़ी सौगात है। स्लोगन, महान आत्माओं का परम कर्तव्य उपकार, दया और क्षमा। महान आत्माओं का परम कर्तव्य है उपकार, दया और क्षमा। आज का अव्यक्त इशारा, जन्म का खाता इतना भरपूर, जमा का खाता इतना भरपूर हो जो 21 पीढ़ी सदा संपन्न रहे, 21 पीढ़ी तक सदा संपन्न रहे, आपकी वंशावली भी माला माल रहे। न सिर्फ 21 जन्म लेकिन द्वापर में भी भक्त आत्मा होने के कारण कोई कमी नहीं होगी। इतना धन द्वापर में भी रहता है जो दान पुण्य अच्छी तरह से कर सकते हो। कलयुग के अंत में भी देखो, भले काला धन नहीं है लेकिन दाल रोटी तो है ना। तो इस समय जो कमाई जमा की उसी प्रमाण अंतिम जन्म में दाल रोटी खाते हो। अच्छा, ओम शांति।